परज़द महम्मद नदीम अद्दीन जॉब के लिए पहुंच लाइंड के लिए लगन में घर से निकले और वहाँ पर जॉब पर वक्त पर नहीं पहुंचे तो उसी वक्त इतना मिली के वहाँ पर टेस्कों की पार्किंग के अंडरग्राउंड में किसी का मडर हुआ नदीम जॉब पर नहीं पहुंचने की वज़े से तश्विश हुई जाके वहाँ की थेंस वाली पॉलिस टेशन में मालूम किये तो पुलिस वहाँ की पुलिस इनके मुबाइल फोन और आईडी वगरा बता के महम्मद नदीम अद्दीन का मडर हुआ बलके कन्फर्म किये वह इन्विस्टिगेशन हो रहा वज़े क्या है क्यों हुआ क्या हुआ क्या हुआ कोई इतला भी है नहीं तैकिकात जारी है और नदीम पिछले साल साधी हुई थी और इनकी एहलिया डॉक्टर है वो लंडन में है पच्छीज दिन हुआ यहां से हदावा से लंडन जाके और एक्सपेक्टेड है वो यहां पर ट्रावल नहीं कर सकती चूँके एरलाइन्स रेस्टिक्शन होता है इसलिए मैडम सुष्मा सावराच हमारे एक्सरनल अफेज मिनिस्टर हमारे हो मिनिस्टर महमद अली सहाब असुदी नवीसी सहाब को इमेल और मेसेज़ेज दिया है कि इस बुरे वक्त में यहां के जो फैमली मेंबर से वो लिंडन जाएं और वहाँ पर जो घमडिन पूरे अफराद खानदान है जो भी उनका साथ दे रहुदर काफी बड़ा सद़्ा हुआ और यहां पर काफी बड़े सद्वे में हैं सारे खानदान के अफराद खानन यहाँ से अगर वो लंडन जाएंगे तो उनका साथ दे के वहाँ पर तक्षीन में यो लोग शामिल होने के लिए इनको वीजा पासपोर्ट वगरा की जो जरुरत परती उसके लिए मैं हमारे महमद अली साब और मैडम सुश्मा सहराज असुदीन अविसी साब को मदाखलत करते हुए ये बुरे वक्त में इन खांदान की मदद करने की अपील करता हूँ साथ साथ आप तबाँ मेडिया वालों से ये अपील करता हूँ कि किसी घलत मेसेश की रिपोर्टिंग ना करें चुक्छे मैं अभी लेंडन बात किया हूँ मैं लगातार कांटाक्ट में हूँ वहां पर इन्वेटिमएश्गेशन चल रहा है अभी तक ये पताने चला कि किस ने मारा हाँ इतेला ये है कि किसी को गिरफतर किये मगर किस ने मारा रुजुहत कर रहे है अभी कोई इसके इतेला अभी तक नहीं मिले ताहिक हिए चारी है मेरी एक अपील है कि आप लोग प्लीज गलत रिपोर्टिंग न करें काफी गम में हैं सारे अफराद एक खांदान और कोई गलत रिपोर्टिंग कर किसी से हो जाती तो और शदीद हमलों गम उनको सद्मा उनको दे रहे ऐसी बात होती महरबानी करके आपके साथियों को भी इत्यला करें कि खलत रिपोर्टिंग न करें